सनातन पंचांग के अनुसार 28 सितंबर को अनंत चतुर्दशी है। ये पर्व हर वर्ष भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को मनाया जाता है। इस दिन जगत के पालनहार भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा उपासना की जाती है। साथ ही ब्रह्म बेला से लेकर पूजा के समय तक व्रत रखा जाता है। इस पूजा में भगवान विष्णु के अनंत स्वरूप की उपासना की जाती है। धार्मिक मान्यता है कि अनंत रक्षा सूत्र बांधने से जीवन में व्याप्त सभी प्रकार के दुख और संकट दूर हो जाते हैं। इस अनंत चतुर्दशी पर वृद्धि योग समेत कई शुभ संयोग बन रहे हैं। इन शुभ योगों के दौरान पूजा करने से अनंत शुभ फल की प्राप्ति होती है। आइए शुभ मुहूर्त एवं योग के बारे में विस्तार से जानते हैं। शुभ मुहूर्त भाद्रपद माह की चतुर्दशी 27 सितंबर को रात दस बजकर अठारह मिनट से शुरू होगी और 28 सितंबर को संध्याकाल शून्य छह बजकर उनचास मिनट पर समाप्त होगी। सनातन धर्म में उदया तिथि मान है, अतः 28 सितंबर को अनंत चतुर्दशी है। साधक दिन में किसी समय जगत के पालनहार भगवान विष्णु के अनंत स्वरूप की पूजा कर सकते हैं। शुभ योग ज्योतिषियों की माने तो अनंत चतुर्दशी के दिन वृद्धि योग का निर्माण हो रहा है। वृद्धि योग शुभ कार्यों के लिए उत्तम माना जाता है। इस योग में किसी भी कार्य का श्री गणेश कर सकते हैं। साथ ही इस योग में भगवान विष्णु की पूजा करने से अक्षय फल की प्राप्ति होती है। रवि योग अनंत चतुर्दशी के दिन रवि योग का भी निर्माण हो रहा है। इस दिन रवि योग का निर्माण प्रातः काल शून्य छह बजकर बारह मिनट से हो रहा है, जो पूरे दिन रहेगा। इस योग में भगवान विष्णु की पूजा करने से साधक के सकल मनोरथ सिद्ध होते हैं। साधक दिन में किसी समय भगवान विष्णु के अनंत स्वरूप की पूजा कर सकते हैं। अभिजीत मुहूर्त पंचांग के अनुसार अनंत चतुर्दशी के दिन अभिजीत मुहूर्त दिन में ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक है। इस दौरान शुभ कार्य भी कर सकते हैं। नक्षत्र योग अनंत चतुर्दशी के दिन ग्रहों का संयोग कुछ इस प्रकार बन रहा है। उदया तिथि से लेकर देर रात शून्य एक बजकर अड़तालीस मिनट तक पूर्व भाद्रपद नक्षत्र है। यह नक्षत्र शुभ कार्यों के उत्तम होता है। इस नक्षत्र में भगवान की उपासना करने से कार्यों में सिद्धि प्राप्त होती है। इसके पश्चात उत्तर भाद्रपद नक्षत्र है।